जानिये बोशक तत्वों से भरपूर, ग्रीन टी बालों के लिए है कितनी फायदे मन्द। दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल हेल्थ एंड फिटनस मंत्रा में जिसमें हम हेल्थ और फिटनस से जुड़ी महत्वपूर्ड और रोचक जानकारियां आप तक सबसे पहले पहुचाते हैं जो जानकारी आजकल की भाग दोर की जिन्दगी में सबसे जरूरी है इसलिए हमारे चैनल को अभी सबस्क्राइब करें और वीडियो को आखिर तक जरूर देखें दोस्तों अगर हम अपने बालों की देखबाल अच्छी तरह से करें तो हमारे बाल बहुत खुबसूरत दिखते हैं लेकिन बालों की देखबाल करना कई बार काफी मुश्किल हो जाता है कई बार एक गलत प्रोडक्ट हमारे बालों को इस तरह से नुकसान पहुचाता है कि हमारे बाल हमेशा के लिए खराब हो जाते हैं इस वजह से ज़्यादा तर लोग बालों के लिए बिना केमिकल वाले प्रोडक्ट इस्तमाल करना ज़्यादा बेथर समझते हैं कई बार तो लंबे समय तक हम ये समझ ही नहीं पाते कि हमारे बाल क्यों छड़ रहे हैं बाल दो मुहें और रूखें क्यों हो जाते हैं लेकिन इस तरह की समस्याओं से छुटकार पाने के लिए अगर कोई उपाय है तो वह है कोई ज़्यादूरी नुस्खे जिनके इस तमाल से हमारे बाल पहले की तरह स्वस्थ और सुन्दर हो जाते हैं दोस्तों हम सभी यह अच्छे से जानते हैं कि घरे लू नुस्खे हमारे लिए कितने ज्यादा फायदे मन होते हैं तो अगर आप भी चाते हैं कि अपने बालों में कोई भी और किसी तरह की समस्याओं पैदा ना हो हमारे बालों को हमेशा स्वस्थ बनाय रखती है और हर समस्याओं से रक्षा करती है किसी भी अन्य हैर प्रोडक्ट को इस्तमाल करने के बचाएं अगर आप अपने बालों को ग्रीन टी से धोते हैं तो आपके बालों की ग्रोड बढ़ेगी बाल मजबूत होंगे और प्राक्रितिक रूप से चमकतार भी लगेंगे तो आईए हम आपको बताते हैं कि कैसे ग्रीन टी के इस्तमाल करके आप अपने बालों को प्राक्रितिक रूप से सुन्दर और स्वस्थ बना सकते हैं बालों में ग्रीन टी लगाने का तरीका, आपको चाहिए आदा लिटर पानी, दो से तिन ग्रीन टी बैक्स, विधी, एक बरतन पानी को गरम करिए, ग्रीन टी बैक्स को उसके अंदर डाल कर इसे थोड़ी देर के लिए ढग दीजिए, जब पानी हलका गरम रहे तभी इसे ब आप बालों की जड़ों से धीरे-धीरे मसाज करिए, इसे दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए, दस मिनट बाद अपने बालों को पानी से दो लिजिए, दोस्तों ग्रीन टी पॉलिफिनॉल नामक लावकारी योगीक से भरपूर होता है, ग्रीन टी में पाय जाने वाले polyphenols का नाम epiglect each glad यानीFlow egcg है जो बालों को घना बनाता है सीद έχει जणों को लाव पहुचाता है और बालों के रों के को सक्रिय तो mayoría करता यह प्रदूशन्ट या परजीवी हो सकता है दोनों ही बालों के लिए बेहत नुकसान दें हैं लेकिन ग्रीटी के पानी से बालों को धोने से बैक्टीरिया और फंगल परजीवी नश्ट हो जाते हैं हाला कि इन से आसानी से छुटकारा नहीं पाया जा सकता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि यह जड़ों को भीतर से नुकसान नहीं पहुचा सकता है कमजोर जड़ों का मतलब है जादा बाल जड़ना लेकिन ग्रीटी के पानी को फ्योग लगातार बालों के जढ़ने को नियंत्रित कर सकता है दोस्तों बालों के लिए लगातार और बिनारू के रक्संचार होना बहुत ज़रूरी है और उनके स्वास्त रहने की संभावना बढ़ेगी आपने सुना होगा कि तेल की मालिश भी रक्संचार को बढ़ाने में मदद करती है अगर वो आपके लिए काम नहीं कर रही है तो ग्रीटी से बालों की मालिश करने का प्रयास करें गुनगनपानी और ग्रीन टीके लागकारी कुण रख के संचार में बाधा उत्पन करने वाले मुक्त कड़ों को नश्ट कर देंगे जिससे बाल बढ़ने में मदद मिलेगी दोस्तों ग्रीन टीक ऐसी चीज है जो आवश्यक योगिकों से भरपूर होती है जैसे कोरिडिनॉइट, टेक ओफर लॉस, जस्ता, क्रोमियम, एसकॉर्बीन एसेड, सलेनियम और मैंगनिज ये सभी इसमें मौचूद हैं क्रोमियम और मैंगनिज को छोड़कर मां की सभी योगिक पालों की जड़ने को नियंतरित करने में बहुत प्रभावि सावित होते हैं इतना ही नहीं बलके नए बालों को उगाने में भी काफी मदद करते हैं तो देर मत कीचिए पालों को स्वस्त और सुन्धर बनाने के लिए आप भी अपने डेली रूटीन में ग्रीन टी को ज़रूर शामिल करिए दोस्तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल हेल्थ एंड फिटनेस मंतरा को और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाए लेटेस्ट हेल्थ एंड फिटनेस से जुड़े वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए